कल पूर्णिया में अपने कार्यालय पर पप्पू यादव एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजद और तेजस्वी यादव के खिलाफ मोर्चा खोल देते हैं, उनके खिलाफ जमकर हमला बोलते हैं। पप्पू यादव ने न तो तेजस्वी यादव का नाम लिया, न राजद का नाम लिया। उसके बावजूद उन्होंने जो बातें कही वो बातें साफ-साफ इंगित कर रही थी कि पप्पू यादव किसके बारे में बात कर रहे हैं। पप्पू यादव पहली बार प्रेस कॉन्फ्रेंस किए और इस माध्यम से उन्होंने इस बात को जाहिर किया कि उनको फंसाने का काम किया गया है। अब ये फंसाने का काम कब और किसने किया, कैसे किया और पप्पू यादव की बातों से क्यों ये कयास लगने लगा कि वो तेजस्वी यादव और राजद पर हमला कर रहे हैं, इस बारे में हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। दरअसल पप्पू यादव ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उस मामले में जिनके उ-, जिस मामले में उनके ऊपर जो है एक करोड़ रंगदारी मांगने का एफआईआर दर्ज किया गया है और अब कोर्ट से उनको बेल मिल गया है। बेल मिलने के बाद पप्पू यादव एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन करते हैं और पत्रकारों को संबोधित करते हुए वो कहना शुरू करते हैं कि मेरे ऊपर धारा तीन सौ सत्तासी लगाया गया था, आर्टिकल 387 का को इंपोज किया गया था आईपीसी के सेक्शन। और उसके बाद वो कहते हैं कि तीन सौ सत्तासी कब लगाया जाता है, जब आप किसी से जबरदस्ती कोई चीज छीन लें या फिर उसके साथ गाली गलौज करें या फिर उसको टॉर्चर करें। पप्पू यादव आगे कहते हैं कि ना तो हमारा ना कोई क्लेश है उनसे, ना कोई इंटेंशन है और ना कभी मुलाकात हुई है, तो फिर ये धारा तीन सौ सत्तासी लगाने का क्या अर्थ बनता है। पप्पू यादव कहते हैं कि ये धारा तीन सौ सत्तासी जो है सिर्फ हमको हैरेस करने के लिए साजिश के तहत लगाया गया है। पप्पू यादव कहते हैं कि ये नॉन बेलेबल धारा है, मतलब ये कि सेक्शन आईपीसी के सेक्शन तीन सौ सत्तासी के तहत जिसके खिलाफ केस दर्ज किया जाता है उसको कोर्ट से बेल लेना होता है, उसको थाने से बेल नहीं मिलता है। पप्पू यादव कहते हैं कि आखिर ये साजिश हमारे खिलाफ किसने रची। उसके बाद पप्पू यादव जो कहते हैं उस बात से साफ-साफ इस बात का इशारा हो जाता है कि पप्पू यादव किसके बारे में बोल रहे हैं और पप्पू यादव को कौन जो है फंसाना चाहता है। पप्पू यादव कहते हैं कि जब मैं दिल्ली में था, प्रियंका गांधी से मिला, कांग्रेस के अध्यक्ष खड़गे जी से मिला और मिलकर के बाहर निकला, उसके ठीक चालीस मिनट बाद ही ये खबर क्यों आई। आगे पप्पू यादव कहते हैं कि किनको डर है कि बिहार में कांग्रेस कहीं अपना जिम्मेदारी जो है पप्पू यादव को न सौंप दे। अब आप समझ सकते हैं इस बात से कि पप्पू यादव जो है इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि आखिर किसको दिक्कत हो सकता है पप्पू यादव को अगर कांग्रेस बिहार प्रदेश की जिम्मेदारी दे देगी तो। कहीं ना कहीं साफ-साफ इस बात की ओर इशारा जा रहा है कि तेजस्वी यादव के बारे में वो बात कर रहे हैं। तेजस्वी यादव और पप्पू यादव के बीच में कुछ ठीक नहीं चल रहा है। पप्पू यादव और तेजस्वी यादव जो है एक दूसरे के विरोधी हो गए हैं। और हम ये बात क्यों कह रहे हैं, लोकसभा चुनाव याद कर लीजिए आप, पप्पू यादव निर्दलीय चुनावी मैदान में कूद गए और वहां से राजद की प्रत्याशी का जमानत जब्त हो गया।
तेजस्वी यादव जब अपने प्रत्याशी के लिए वोट मांगने गए थे तो उन्होंने वहां यह अपील कर दिया था कि आप अगर बीमा भारती को वोट नहीं देना चाहते तो एनडीए के प्रत्याशी को दे दीजिएगा, लेकिन पप्पू यादव को नहीं दीजिएगा। और उसके बाद से इन दोनों के बीच का जो दूरी है वो लगातार बढ़ते गया। और अब जब पप्पू यादव ने इस बात की ओर इशारा कर दिया है कि आखिर वो व्यक्ति कौन हो सकता है जिसको इस बात से दिक्कत होगी कि कांग्रेस कहीं बिहार में पप्पू यादव को अपना जिम्मेदारी न दे दे। पप्पू यादव आगे कहते हैं कि जितनी ताकत लगाना हो लगा लीजिए, हम चैलेंज एक्सेप्ट करते हैं, मुख्यमंत्री हो या प्रधानमंत्री हो, मंत्री जी हो या फिर कोई और हो, हम डरने वाले नहीं हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम जंग के लिए तैयार हो चुके हैं। अब पप्पू यादव जो है तेजस्वी यादव के सामने कमर कस के खड़े हो गए हैं और इस बात के लिए ताल ठोक दिए हैं कि चाहे आप कोई भी हो, मुख्यमंत्री हो, प्रधानमंत्री हो या फिर कोई मंत्री हो, हमको फर्क नहीं पड़ने वाला है, हम जंग के लिए तैयार हो चुके हैं। तेजस्वी यादव और पप्पू यादव के बीच का ये जो दूरी है लगातार बढ़ रहा है और इस बात का अब आगे क्या निचोड़ निकलेगा, तेजस्वी यादव का इस पर क्या प्रतिक्रिया आएगा, जो भी आएगा हम आपको अपडेट करेंगे, लेकिन तब तक आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।